नमस्कार दोस्तों, tips to you YouTube channel में आपका स्वागत है। वीडियो में आप जानेंगे प्रेगनेंसी के दौरान संबंध कब बनाना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के मन में अक्सर यह सवाल रहता है कि उनको संबंध कब बनाना चाहिए, कैसी सिचुएशन में उनको संबंध नहीं बनाना चाहिए। इन सारे सवालों के जवाब आपको वीडियो में मिल जाएंगे। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित रहती है कि वह संबंध बनाए या ना बनाए। तो आज के इस वीडियो को एंड तक देखें और आपके इन सभी सवालों के जवाब वीडियो के एंड तक मिल जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए tips to you YouTube channel को और बेल आइकन जरूर दबाएं। आपको बता दूं प्रेगनेंसी के दौरान आपको कब करना चाहिए जिससे कि आपको किसी भी प्रकार का नुकसान न हो। तो इसका सीधा सा जवाब होता है प्रेगनेंसी के दौरान आप प्रेगनेंसी के पहले महीने से लेकर प्रेगनेंसी के आखिरी महीने तक संबंध बना सकती है, यानी फिजिकल relationship रख सकती है। इससे आपको किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होती है। लेकिन इससे पहले आपको कुछ बातों का भी ध्यान देना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप संबंध बनाती है तो संबंध बनाने टाइम आपको ब्लीडिंग की समस्या आती है, तब यह संकेत है कि आप संबंध न बनाएं। नंबर टू, अगर आप संबंध बनाती हैं तो संबंध बनाने से पहले इस संबंध बनाते समय किसी भी प्रकार का दबाव आपके गर्भ में पल रहे शिशु पर न पड़े। तीसरी पॉइंट, अगर आप प्रेगनेंसी में संबंध बनाती है तो उस समय आप इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपके गर्भाशय का मुंह खुला हुआ है तो प्रेगनेंसी के तीन से छः महीने के बीच में अगर ऐसा हो रहा है तब आप प्रेगनेंसी में बिल्कुल संबंध बनाना बंद कर दें। ऐसी सिचुएशन में आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है। नंबर फोर यानी चौथी पॉइंट, प्रेग्नेंट महिला को अगर इस प्रेगनेंसी से पहले एबॉर्शन हो चुका है जिस वजह से उन्होंने अपना बच्चा गंवा दिया है, तब आपको इस बात का ध्यान कि प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद आपको प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी आने वाले तीन महीने तक बिल्कुल भी संबंध बनाने के बारे में नहीं सोचना है। पांचवी पॉइंट, अगर आप प्रेगनेंसी के छः से लेकर नौ महीने के बीच हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि पुरुष का वजन आपके गर्भ में पल रहे शिशु पर न पड़े। आप इस तरीके से संबंध बनाएं जिससे कि आपके शिशु पर किसी भी प्रकार का दबाव न पड़े। आप वैसी पोजीशन को अपनाएं, इससे आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत या परेशानियां नहीं आएंगी। तो प्रेगनेंसी के दौरान संबंध कब बनाना चाहिए इसके बारे में आप समझ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर जरूर करें। साथ ही कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं।